बॉलीवुड की ऐसी फिल्में जिनका एक दूसरे के साथ बॉक्स ऑफिस पर बड़ा CLASH देखने को मिलने वाला है दोस्तों। चलिए बात करते हैं उन फिल्मों के बारे में। स्वागत है आप सभी का बॉलीवुड स्पाई में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करें 11 अगस्त को रिलीज होने वाली हैं दो फिल्में। एक तरफ है सनी देओल की गदर पार्ट टू और दूसरी तरफ है अक्षय कुमार की ओएमजी पार्ट टू। अब देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि कौन किस पे भारी होगा। उसके बाद दोस्तों सात सितंबर को यहाँ पे जवान के लिए डेट पक्की कर दी गई है, शाहरुख खान की ये फिल्म। लेकिन हिंदी फिल्म ने तो जो है हौसला नहीं दिखाया कि वो जवान से भिड़े, लेकिन भैया हॉलीवुड ने हौसला दिखाया है कि वो भी हिंदी बॉक्स ऑफिस पर जो है वो जवान से भिड़ेंगे। तो द नन जो है सात सितंबर को रिलीज होने वाली है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तेजस, ये कंगना रनावत की फिल्म है और उसके बाद उसी के साथ रिलीज होने वाली है गणपत, जो कि टाइगर श्रॉफ की फिल्म है। और फिलहाल ये फिल्में आपस में भिड़ती नजर आएंगी बीस अक्टूबर को। उसके बाद दोस्तों तीन फिल्में एक साथ रिलीज होने वाली हैं, रणबीर कपूर की एनिमल और विकी कौशल की सैम बहादुर और साथ ही फुकरे पार्ट थ्री। और ये फिल्में रिलीज होंगी एक दिसंबर को। तो कहीं ना कहीं भैया ये भी देखना काफी इंटरेस्टिंग रहेगा कि इनमें कौन किस पे भारी पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों द मार्वल्स आ रही है सलमान खान की फिल्म टाइगर थ्री के साथ दस नवंबर को। तो हॉलीवुड की इस फिल्म ने फिलहाल ये साहस दिखाया है। वैसे तो अगर देखा जाए तो टाइगर थ्री की ऑडियंस अलग है दोस्तों और ये मार्वल्स की ऑडियंस अलग ही होती है। तो फिलहाल मुझे लगता नहीं है कि इन फिल्मों का एक दूसरे पर कुछ खास असर पड़ेगा, लेकिन ये एक साथ रिलीज होने वाली हैं, सलमान खान की टाइगर थ्री और द मार्वल्स। उसके बाद दोस्तों दिवाली के मौके पर आगे चलकर रिलीज होने वाली हैं फिल्में भूल भुलैया पार्ट थ्री और हाउसफुल पार्ट फाइव। तो अक्षय कुमार की ही फिल्म कभी थी जो फर्स्ट जो पार्ट था भूल भुलैया का, और अब अक्षय कुमार ही इस फ्रेंचाइज को टक्कर देने आ रहे हैं। तो अब देखना इंटरेस्टिंग होगा। वैसे देखा जाए तो दोनों ही, एक तरफ हॉरर कॉमेडी है, दूसरी तरफ फुल्ली कॉमेडी है, तो ये कौन किस पे भारी पड़ेगा देखना इंटरेस्टिंग होगा। बॉक्स ऑफिस पर क्या CLASH होगा, आप कौन सी फिल्म के लिए ज्यादा एक्साइटेड हैं कमेंट्स में बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।